आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं मसरुम मखना की सबजी तो आएए देखते हैं कैसे बनती है तो इसके लिए मैंने यहां क्या-क्या समागरी लिया है मैंने यह मसरुम लिया है जिसे मैंने हलका से ओवाल लिया है इसलिए इसका कलर चेंच हो गया है और यहां मैंने थोड़ा सा गोबी लिया है उसे भी मैंने फ्राइ कर लिया है और यह मैंने थोड़ा सा पनी लिया है उसे भी मैंने फ्राइ कर लिया है और यह मैंने एक बड़े प्याज को ऐसे टुकड़ों में काट लिया है यह हमारा अधरक लसन पेस्ट और यह सिंवला मि तो आई यह देखते हैं कैसे बनती है तो मैंने यहां एक पैन लिया है उससे में हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे तो यह हमारा गर्म हो चुका अब हम इसमें यह तेल डालेंगे थोड़ा सा जीरा डालेंगे तो यह हमारा जीरा हो चुका अब हम इसमें यह कटावा प्यास डालेंगे और इसे फ्राइ करेंगे तो यह हमारा हल्का फ्राई हो चुका अब हम इसमें यह बड़े सिंला और छोटा सिंला दूनों को डाल देंगें EVERYगों के भी छोड़ा सब होमल्ला नहीं है और इसे मिक्स कर लेना है ताटी यह भी भूनें तो यह हमारा द्रक लसन पेश्ट भून चुका अब हम इसमें फल्दी पॉडर थोड़ा सा लाल मिर्च पॉडर और थोड़ा सा धनिया पॉडर ढालेंगे और इसे हमें मिक्स कर लेना है तो आप देख सकते हैं यह हमारा मसाला भून चुका है अब हम इसमें यह उबले हुए मकरूम और यह फ्राइक जोबी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेना है देख सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब हम इसे दो मिनड के लिए कबर कर लेंगे अब हम कबर हता लेंगे और इसे हम थोड़ा सा चमस से चला लेंगे चारो तरब मैंने मिक्स कर लिया अब हम इसे थोड़ा सा गरम पानी डालूंगी और इसे मिक्स कर लूंगी अब हम हाइप लैं में ょ रख देंगे और श्वाध अनुसार नमागट या तरह समाना र mega इस रिजिते चारो तरह मिक्स कर लेंगे 178 वहां में इसे दो मिनंट के लिए और इसे उबलने देंगे, अब हमें कबर हटा लेंगे, यह हमारा उबल चुका है, अब हम इसमें यह पनीड फ्राइकिया हो, उसे डाल देंगे, अब हम इसमें यह मखाना भी डाल देंगे, और इसे हमें चालो तरफ मिक्स कर लेना है, अब हम इसमें यह सफेर सिल डालेंगे और ये टमेटो सॉस भी डाल देंगे थोड़ा सा और इसे हमें मिक्स कर लेना है तो आप देख सकते हैं मैंने यहां हल्का साग्रेवी रखा है अब हम इसमें ये हरा धनिया डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा रेडी हो चुका अब हम इसमें लेट में निकालेंगे सब करने के लिए तो आप देख सकते हैं ये हमारा रेडी हो चुका मसरूम माखना की सबजी तो मैं यहां थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ चीज डालूँगी तो आप देख सकते हैं हमारा रेडी हो चुका मस्रूम खाना की सब्ची